नमस्कार मित्रों, शिव शक्ति ज्योतिष केंद्र में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं आचार्य ओम प्रकाश शास्त्री आज आपको बताने जा रहा हूँ नवग्रहों से विचारणीय विषय। तो आइए सर्वप्रथम आपको बताते हैं नवग्रहों में सबसे पहले ग्रह और जिनको राजा की संज्ञा दी गई है। नवग्रहों में जो राजा हैं वो सूर्य हैं, चंद्रमा रानी है, बाकी बुध युवराज हैं, मंगल सेनापति हैं, बृहस्पति मंत्री हैं, शुक्र स्त्री कारक ग्रह हैं, शनि नौकर ग्रह हैं, राहु केतु छाया ग्रह हैं। तो आज आपको बताते हैं कि सूर्य से हम क्या विचार करते हैं, सूर्य से विचारणीय तथ्य। तो सबसे पहले आपको बताते हैं कि सूर्य जिसके पास जो है तीन नक्षत्र होते हैं, दो पूरे हैं और एक नक्षत्र का एक चरण है। मघा, पूर्वा फाल्गुनी और उत्तर फाल्गुन का एक चरण से सिंह राशि बनती है। सिंह राशि के स्वामी सूर्य हैं। कैसे? मा मी मो में मघा चार चरण, मोटा टी टू पूर्वा फाल्गुनी चार चरण, आठ हुए। मोटा टी टू पूर्व फाल्गुनी और टे उत्तरा फाल्गुनी का टे प्रथम चरण। ये नौ चरणों से एक राशि का निर्माण होते हैं। ये राशि बनती है सिंह और सिंह राशि का स्वामी है सूर्य। तो मित्रों, यदि हम बात करें सूर्य की, तो सूर्य हमारा पिता है। सूर्य से हम पिता का विचार करते हैं, सूर्य से हम राजा का विचार करते हैं, सूर्य हमारी आत्मा है, आत्मा का विचार करते हैं। सूर्य से हमारे शरीर में हड्डी का प्रतिनिधित्व सूर्य करते हैं। सूर्य हमारे जठराग्नि है, सूर्य हमारा हमारे चक्षु हैं, नेत्र, नेत्रों का विचार सूर्य से होता है। सूर्य हृदय है। सूर्य से सरदर्द, ज्वर, ये विचार भी सूर्य से ही किया जाता है। सूर्य सोना हो गया, घी हो गया, तांबा हो गया, इनका विचार भी सूर्य से करते हैं। सूर्य पुरुष कारक ग्रह है और सूर्य को उग्र ग्रह भी कहा गया है, पाप ग्रह की श्रेणी में रखा गया है और उग्र संज्ञा है। गुस्सैला स्वभाव, उग्र स्वभाव सूर्य का है। और सूर्य से हम सरकारी नौकरी, पद, प्रतिष्ठा, मान सम्मान, यश का विचार भी सूर्य से होता है। सूर्य से हम सूर्य से हमें नेतृत्व करने की पावर मिलती है। और सूर्य से जैसे सुगंधित द्रव्य ऊन, इनका विचार भी सूर्य से किया जाता है। लाल मूंग दाल, ये भी सूर्य के ही नेतृत्व में है। और सूर्य से खास करके सूर्य सूर्य हमारा एक ओज है, एक साहस है, एक पराक्रम है। हम कितने पराक्रमी होंगे, कैसे साहसी होंगे, ये सब सूर्य से विचार किया जाता है। तो आइए बताते हैं जिनकी पत्री में सूर्य अच्छी स्थिति में होगा, मजबूत स्थिति में होगा, उनका पाचन तंत्र अच्छा रहेगा, सरदर्द नहीं होगा, नेत्र ज्योति अच्छी रहेगी, चश्मे, चश्मा नहीं लगेगा और मान सम्मान अच्छा मिलेगा। सरकारी नौकरी में कोई बच्चा नहीं रहेगी, उनको सरकारी नौकरी तरफ जाना चाहिए और भी अच्छी अच्छी पोस्टों पे नेतृत्व करने की पावर। सूर्य किसी के अंडर प्रेशर काम नहीं कर सकते हैं, सूर्य स्वतंत्र हैं, अधिकारी बनाता है, अधिकारी लेवल की नौकरी देता है, तो ये अच्छा रहेगा। और जिस पत्री, जिनकी जन्म पत्रिका में सूर्य कमजोर होगा तो स्वास्थ्य खराब, हड्डी कमजोर, मांसपेशियों में तनाव, खिंचाव, दर्द, पाचन तंत्र ठीक नहीं, यानी पेट का रोग, नेत्र का रोग, सर दर्द, ज्वर, ये बना ही रहेगा। और साथ में अच्छी नौकरी में ना मिलना या गवर्नमेंट नौकरी से मिलते मिलते रह जाना या ना मिलना या ना के बराबर, सरकार से तालमेल नहीं बैठ पाते हैं, राजा से तालमेल नहीं बैठ पाते हैं, पिता से तालमेल में कमी आती है, या हमारे जो बड़े हैं गुरु, या यूँ तो गुरु को विचार बृहस्पति से हैं, परंतु पिता के तुल्य जो हैं वो सब सूर्य के ही नेतृत्व में हैं, तो उनसे कहीं ना कहीं तालमेल बैठने में जन समूह का जो नेता है उनसे नगर अध्यक्ष कह सकते हैं, तो तालमेल नहीं बन पाता है। और साथ में ऐसे में उस आत्मबल, मनोबल, आत्मबल, आत्मबल की कमी, उसके बाद योग्यता है, टैलेंट है, क्षमता है, परंतु यो मनोबल न होने के कारण जो है, आत्मबल न होने के कारण वो पहले ही डर जाता है, कर सकता है, सक्षम है, लेकिन पहले ही साहसहीन हो जाता है। ये सूर्य के प्रभाव हैं। तो यदि आपकी पत्रिका में सूर्य अच्छी स्थिति में है, योग कारक ग्रहों में आपकी लगन अनुसार, कुंडली में लगन के अनुसार सूर्य योग कारक बनता हो, तो उस, इस ग्रह का माणिक्य पहन लेना चाहिए। और सूर्य अर्घ तो सबको ही देना चाहिए, क्योंकि सूर्य ग्रहों का राजा है, सूर्य हमारी आत्मा है। तो सूर्य का धन्यवाद करने के लिए जल, एक लोटा जल तो भगवान सूर्य को नित्य प्रति, ये उपाय नहीं है, ये उपासना नहीं है, ये हमारा कर्तव्य है। कर्तव्यनिष्ठ होकर के कृतज्ञता व्यक्त करने के लिए भगवान सूर्य को एक लोटा जल तो चढ़ाना ही चाहिए।
और अच्छी स्थिति में सूर्य है तो माणिक्य भी धारण कर सकते हैं। योग कारक हैं, केंद्र त्रिकोण हैं, या और भी कोई अच्छा योग कारक बनता हो, षड वर्ग में अच्छा जाता हो, षडबल में ठीक हैं, अष्टक वर्ग में अच्छे पॉइंट इसके हैं, तो आप जो है सूर्य का माणिक्य भी धारण कर सकते हैं। और यदि सूर्य आपकी पत्री में कमज़ोर हैं और ये सब चीज़ों से आप वंचित हैं, ये आपको समय पर नहीं मिल पा रहा है, मान सम्मान कमी हो रही है, पद प्रतिष्ठा नहीं मिल पा रहा है, सरकारी नौकरी नहीं मिल पा रही है और नेत्र ज्योति कम हो रही है, सर दर्द रह रहा है, पाचन तंत्र ठीक नहीं है, तो फिर आपको जो है भगवान सूर्य के आदित्य हृदय स्तोत्र का भी पाठ करना चाहिए। सूर्य के बीज मंत्र हैं घृण्य सूर्याय नमः और लौकिक मंत्र हैं जपा कुसुम संकासम काश्यपेयम महादुतिम तमोरिम सर्व पापाग्नम प्रणतोस्मि दिवाकरः। इसका मंत्र भी जप करना चाहिए। और यदि आप वेद पाठी हैं, वैदिक ब्राह्मण हैं या वैदिक मंत्रों के जानकार हैं, तो तब आपको वैदिक मंत्र करना चाहिए। ओम आकृष्णै नरसा व्रतमानो निवेशयन्नमृतं मृतं चा हिरण्ययेन सविता रथेना देवो जाति भुवनानि पश्यन्नः। इस मंत्र का ये वैदिक मंत्र है और बहुत अच्छा असर करने वाला है। तो इसका नित्य प्रति आपको जप करना चाहिए और सूर्य को मजबूत तो बनाना ही चाहिए। सूर्य कमजोर भी है तो सूर्य को उपासना से, सूर्य की उपासना से सूर्य को मजबूत करके, बड़ों का आदर सम्मान करके, पिता का सम्मान करके और सूर्य को मजबूत बनाया जा सकता है। तो सूर्य को मजबूत बनाइए। बिना सूर्य के कमजोर पत्रिका में जो है सर्वे करा दिन करा प्रथमम नितांतम, यदि दिनकर भुवन भास्कर सूर्य कमजोर हैं तो अच्छे राजयोग और भी कोई शुभ योग हैं, धनवान योग, भाग्यशाली योग, राजयोग, परम राजयोग, ये सब का फल आपको नहीं मिल पाता है और मिलता तो बहुत किंचित मात्रा में मिलता है। इसलिए जो है सूर्य को बलवान बनाना ही पड़ता है, बनाना ही चाहिए। तो सूर्य की उपासना आपको करनी ही चाहिए और ख़ास करके सिंह राशि वालों को। और जिनका सूर्य नीच के हैं या और भी स्थिति में हैं, कहीं अशुभ स्थिति में हैं और वो बलहीन नहीं है, आपका, आपको उसका फल नहीं मिल रहा है, तो सूर्य की उपासना करके सूर्य को मजबूत करें। और आशा करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। इस प्रकार से हम चंद्रमा के बारे में, मंगल के बारे में और ग्रहों के बारे में, उसके पश्चात राशियों के बारे में, फिर आपके पास राज योगों के बारे में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आपसे विदा लेते हैं। आशा करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। यदि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना न भूलें, ताकि आपका सब्सक्राइब, आपका लाइक, आपकी कमेंट हमारा मनोत्साह बढ़ाता रहेगा। तो हमें भी आपसे यही अपेक्षाएं हैं कि आप हमारी वीडियो को लाइक करें, ताकि हम आपको और अच्छे रिसर्च करके और अच्छे सर्च करके जो है आपको और ग्रहों की अच्छी जानकारी दे सकें। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राधे।